आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों तो हमारे वीडियो का टाइटल है Rise of Communist Party in China. तो हम इसमें पढ़ेंगे कैसे COMMUNIST PARTY जो सीसीपी है, जो आज तक चाइना में रूल कर रही है, उसने कैसे राइज करा और किन सर्कमस्टांसेस में वो उभर के सामने आई और कैसे जो कुओमिंटांग थी वो फेल हुई। तो उन्नीस सौ सैंतीस में 1937 में जब जापान ने चाइनीज़ को इन्वेड किया तो कुओमिंटांग ने रिट्रीट किया और वापस लड़ाई करने की कोशिश करी। जिस जिस लड़ाई में कुओमिंटांग जो थी वो बुरी तरह से हार भी रही थी और जो प्राइसेस थे वो थर्टी परसेंट से बढ़ गए, जिसकी वजह से जो सोशल लाइफ थी ऑर्डिनरी लोगों की वो एक तरीके से एकदम ख़त्म हो गई, क्योंकि पहले इकोनॉमी जो थी वो बहुत ज़्यादा बुरे हाल में थी और जब वॉर वेज हो गई उसके बाद थर्टी परसेंट और ज़्यादा प्राइसेस में हाइक आया, जिसके बाद जो ऑर्डिनरी लोग थे उनको सस्ती से सस्ती चीज़ें ही बहुत महँगी ख़रीदनी पड़ रही थी। रूरल चाइना के अंदर दो बड़ी प्रॉब्लम जो है वो उनको फेस करनी पड़ी। पहली तो इकोलॉजिकल प्रॉब्लम थी, जिसके जो कि सॉइल ऑक्सीडेशन और डिफॉरेस्टेशन और जो बाढ़ें आ रही थी उनकी वजह से उन्हें फेस करनी पड़ रही थी। और दूसरी प्रॉब्लम थी सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम, जो कि एक्सप्लॉयटेटिव लैंड टेन्योर सिस्टम जो चाइना में था उसकी वजह से उनको फेस करनी पड़ रही थी। तो ये दो बड़ी प्रॉब्लम जो थी रूरल चाइना फेस कर रहा था। और जो सीसीपी थी ये 1921 में फाइंड करी गई थी रशियन रिवॉल्यूशन के जस्ट बाद, क्योंकि जो रशियन रिवॉल्यूशन था उसमें लेनिन और ट्रॉट्स्की की जो कामयाबी थी उसे देखने के बाद, जो बॉल्शेविक्स की कामयाबी थी उसे देखने के बाद दुनिया में कई जगहों पे कम्युनिस्ट पार्टीज़ बनी थी जिन्होंने वर्कर्स का रिवॉल्यूशन लाने की कोशिश करी थी। मगर माओ ज़ेडोंग की, जो कि 1893 से 1976 तक रहे, उनकी पार्टी में और उनके मूवमेंट में एक डिफरेंस ये था कि उनका जो रिवॉल्यूशन था ये वर्किंग क्लास से ज़्यादा पीजेंट्री पे बेस था। और क्योंकि चाइना में वर्किंग क्लास तो बहुत ज़्यादा थी नहीं, वो कोई बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज मुल्क नहीं था, इंडस्ट्रियलाइज देश नहीं था, जिसकी वजह से वहाँ पे पीजेंट्री ज़्यादा थी और वहाँ पे पीजेंट्री की जो मूवमेंट था वो पीजेंट्री को लेके माओ ज़ेडोंग ने शुरू करा। Mao Zedong's radical approach can be seen in uh, Jiangxi, Jiangxi in the mountains where he camped from 1928 to 1934, secure from Kuomintang attacks. तो कुओमिंटांग जो था वो जैसे ही पावर में आया उसने ये देखा कि उनकी जो पॉलिटिकल राइवल्स हैं ये सिर्फ एक ही हो सकते हैं और ये हो सकते हैं जो कम्युनिस्ट हैं, क्योंकि कम्युनिस्ट भी काफ़ी पॉपुलर थे। जैसे हमने पीछे पढ़ा कम्युनिस्ट और कुओमिंटांग जो थे ये राइज कर रहे थे सुन यात सेन के मरने से पहले। तो जैसे ही कुओमिंटांग जो है वो पावर में आया उसने फ़ौरन जो है वो इनको जो भी लोग कुछ थोड़ी सी भी ऑटोनॉमी रखते थे, उनको मरवाने की कोशिश करी, जिसके अंदर बहुत सारे कम्युनिस्ट भी थे और जो लैंड ओनर्स थे इधर उधर लैंडलॉर्ड्स थे छोटे मोटे, उनको मरवाने की कोशिश करी। जिससे जाके माओ ज़ेडोंग अपने फॉलोअर्स के साथ जियांगजी माउंटेन्स में छुप गए, जिसको कि लॉन्ग मार्च कहते हैं, जो कि 600 माइल लंबी जर्नी थी, वो उन्होंने करी तय और वो जाके माउंटेन्स में छुप गए और गोमिंटांग के सारे अटैक से बहुत ज़्यादा दूर। और माओ जो थे, वो बाकी लीडर्स की तरह नहीं थे, बल्कि उनको उन्होंने एम्फेसाइज किया जो need of an strong army है उसके ऊपर, एक स्ट्रॉन्ग आर्मी जो कि इंडिपेंडेंट है गवर्नमेंट कंट्रोल से, उसके ऊपर उन्होंने एम्फेसाइज किया और ख़ाली अपनी आ, जो आ, अपनी आर्मी अपने मफाद के लिए यानी अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करने वाली आर्मी जो थी उसको आ, उसको प्रैक्टिस को ख़त्म करने की बात करी। उसके बाद आ, उनको ये भी पता था कि जो वुमेंस हैं उनकी क्या क्या प्रॉब्लम है सोसाइटी में। उन्होंने जो न्यू मैरिज लॉ थी उसको ख़त्म करा और चाइल्ड मैरिज जो थी उसको ख़त्म करा और जो परचेज और सेल मैरिज थी उसको भी उन्होंने फ़ौरन बिल्कुल ख़त्म कर दिया और डिवोर्स जो था उसको आसान कर दिया ताकि जो औरतें ज़बरदस्ती शादी जिनसे कर ली गई है वो आसानी से डिवोर्स ले सकें। और the Kuomintang blockade of the Communist Soviet forced the party to seek another base. और the Kuomintang जो थी, जैसे कि हमने पीछे बात करी, उसने जो COMMUNIST PARTY को बैन कर दिया था और COMMUNIST PARTY को एक और बेस की ज़रूरत पड़ी थी, जिसके अंदर वो उन्होंने 1934-35 का लॉन्ग मार्च किया था, जिसके अंदर वो 6000 किलोमीटर चले थे शांगजी में। और यहाँ नई बेस जो थी उनकी बनी यनान में, और उसके बाद उन्होंने इस प्रोग्राम को जो है वो वॉरलॉर्डिज्म में आ, को ख़त्म करने के लिए और ज़्यादा बढ़ाया। यानी कि जो वॉरलॉर्डिज्म यानी कि जो लॉर्ड्स हैं, वॉर जो लैंडलॉर्ड्स हैं और जो वॉर करके कॉलोनाइज़ कर रहे हैं आपके देश को, उनके ख़िलाफ़ जो जंग थी उसको छेड़ने के लिए उन्होंने इसको फर्दर डेवलप किया। और ताकि और, और क्या मकसद था, और एक मकसद ये था कि लैंड रिफॉर्म्स कैरी करी जा सकें और जो एग्रीकल्चर है और पीजेंट्स हैं उनकी हालत ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी करी जा सके। ये भी एक उनका आइडिया था, ये भी एक उनका मकसद था। तो दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए इतना ही। आ, ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आ, अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे एस्टैब्लिशिंग न्यू डेमोक्रेसी और आ, इसी के साथ आ, आपका शुक्रिया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।